कुछ ऐसी जगार दुनिया में भी है यहां मरने की इजाज़त नहीं है आपको मरना है, मौद को गले लगाना है तो कहीं बाहर जाए नमस्कार, आप देख रहे हैं नेशन न्यूज मैं हूँ आपका दोस्त, आपका साथी बिश्नु स्वरूप यह जगह यहां मरने की इजाज़त नहीं है प्रशाशन कहता है कि आप यहां ना मरे आपको मरना है, मौद को गले लगाना है तो कहीं बाहर जाए बिचेतर ताहों से भड़े हुए इस दुनिया में कही बातें ऐसी होती है जिस पर आपको ताज्यू होगा मसलन, मौथ और जन्म अगर जन्म होता है तो मिर्थ्यू निश्चित है लेकिन इस दुनिया में एक जगह ऐसा भी है जिसमें मरने की इजाज़त आपको नहीं है जी हाँ दोस्तों नॉर्वे के Long Year Van नामक एक जगह है जो उत्रे धुब और नॉर्वे के बीच में पड़ता है इसकी आवादी लगबख 2000 की है यहाँ पर मरने की इजाज़त नहीं है Long Year Van यह ऐसी जगह है जहां पर 2000 की आवादी जो निवास करती है वह अगर बीमार भी होती है और उसकी मौत होती है तो इसके जो सम होते हैं वो बरसों तक यूहीं पड़े रहते हैं 1917 में एक हाथसा हुआ था इस जगह पर एक ब्यक्ति की मौत इन्फुलूंजा से भी थी इन्फुलूंजा के भाइरस जस के तस बरसों तक उसके सरीर में पड़े हुए थे लोगों में यह भै ब्याप्त हो गया कि यह जो भाइरस है उससे कोई और तो नहीं मरेगा उसके बाद 1917 में ही प्रशासन ने यह निर्णे किया कि अगर आपको मरना है तो कहीं आप बाहर जाएं जब लोगों को इस तरह की कोई इमर्जेंसी आती थी ऐसा लगता था उन्हें की आपात कालीन ब्यवस्था उन्हें चाहिए वो बिमार हैं वो मर्डे वाले हैं तो उन्हें सरकारी मदद से हेलिकॉंट्र से किसी दूसरे अस्थान पर ले जाया जाता था और वहां पर उसकी मौत होती थी वहां पर उसके संसकार होते थे लेकिन इस गौ siè में मर्डे की इजाजत बिल्कुल नहीं थी क्योंकि यहां पर संसकार नहीं होते थे यहाँ पर जो सब होता था वह बरसों तक उसी तरह पढ़ा रहता था वो सरना गलना कुछ भी नहीं होता था कहा यह भी जाता है कि यह इतना ज्यादा ठंडा परदेश है कि यहाँ पर लोग जल्द बीमार नहीं होते हैं उन्हें यह नहीं पता चलता है कि उसकी मौत आ रही है यहाँ पर उम्र बढ़ गई है लेकिन दुनिया में ऐसे भी जगह हैं जहाँ पर मर्ड़ने की पावंदी अद्भूत जानकारी के लिए आप बने रहें हमारे साथ और देखते रहें नेशन न्यूज धन्यवाद